मौनेच कलहो नास्ती मौन रहने से कलह यानी जगड़ा संत हो जाता है, खत्म हो जाता है परवार में यह होना बहुत ज़्याद आवस्सक है सामने वाला बोल रहा है आप चुप रही है तूफान एक आया होगा वो उपर से ओड़ करके चला जाएगा करोध को जीतने का एक बहुत सुन्दर धंग है मौन इयम और नियमों में भी मौन का वर्ड़न बहुत बिस्तार पूरवक किया गया है उपवास वाले दिन, बृत वाले दिन हम सिर्फ फुलका छोड़ दें इसे ही बृत पूरा नहीं हो जाता उसमें मौन की बहुत बड़ी महिमा का वर्ड़न किया है ऐसा बताते है जो बारे वर्ष मौन रह ले उसके वानी सिद्ध हो जाती है ऐसा तो मौन किसी कामका नहीं है बानी सो बोलते नहीं है कागड पंद्रव भर देते हैं दिन में कुछ लोग ऐसे भी मौनी होते है मौन बहुत आत्मसांति देता है कले हुई नहीं सकता जगड़ा हुई नहीं सकता मौन की बिसे इस तक कम बोली है बिचार करके बोलिए सोच करके बोलिए को सब इश्वर का रूप है इसलिए किद्रा सुन्दर लिखा है मौनेच कलहो नास्ती जहां लोगोंने मौन रहना सीख लिया है अभ्यास कर लिया है उनके साथ कभी किसी का जगड़ा होई नहीं सकता मौन की बिसेस्ता है नास्ती जागरणों भयम और जो रात्री को जागते हैं उनके यहां पर कभी चोर आ नहीं सकते हैं आएंगे डरेंगे भैवीत हों ये तो उस जागरण की बात वही आप भी जागरत रहिए तो काम, क्रोध, लोह, मौह, मद, और, मतसर ये डखेत हैं, ये चोर हैं ये आपको लूट नहीं पाएंगे इसी संदर्व में इस लिंग पुरान की इस दिव महिमा में आप बिगत तीन दिनों से बरावर शिवलिंग महिमा आप सून रहे हैं भगवान शंकर की पंडी की महिमा आप सून रहे हैं महात्मा अमरकंड ने एक पुत्र को जनम दिया जिसका नाम मारकंड ये था सुनें, आज की बात को यहां से आरम कर रहे हैं मारकंड ये के जनम पर बड़े-बड़े संत्रशे और महर्शी चल करके आए आशिरवाद दिया लेकिन जब वो जाने लगे तो महात्मा अमरकंड ने पूछा आप सब तत्तो दर्सी महात्मा हैं तीनों कालों की बात जानते हैं मैं चाहाता हूँ कि मेरा बेटा मेरे बाद में रहे इस धर्थी पर क्योंकि ये किसी पिता के लिए सुब नहीं है कि उसका बेटा उससे पहले चला जाए ये महात्मा मरकंड ने का और एक पिता भगवान की पूजा में से खड़ा होता है तो यह प्रमात्मा को प्राट्वना करता है कहता भगवान में आपसे और कुछ नहीं मांग रहा हूँ मेरी संतान को काली रात्री न देखनी पड़े इनको आप लंबी आयू देना कि हम आपसे मांगते है एक बार धर्मराय दिश्टर को किसी ने पूछा कि आपको क्या अच्छा लगता है धर्मराय दिश्टर की आँखे बराई और उन्होंने ये कहा कि इस्वर ने मुझे बड़ा बना करके भेजा है ये मुझे अच्छा लगता है बहुत ध्यान से सुनना बात को ये बात है गरंतों में ही है पूछा गया कि बड़ा बने के आप आये हैं तो आप पूजे जा रहे हैं इसलिए तो धर्मराय दिश्टर रोपड़े का नहीं लोग मेरे गले में माला डालें लोग मेरी पूजा करें मैं हस्तनापुर की गद्धी का सासक वनू इस बज़े से बड़े बनने के मुझे प्रश्णता नहीं है मुझे प्रश्णता इस बात की है मैं अपने भाईयों से पहले आया हूँ दुनिया पहले छोड़ करके जाऊंगा मुझे अपने भाताओं की मृत्यू नहीं देखनी पड़ेगी मैं इसलिए खुस हूँ कितनी बड़ी बात है साधान बात नहीं है अनुद की मृत्यू पुत्र की मृत्यू इसको सेहन करना कोई साधारन बात नहीं आया है इदुष्ठर का एक बाक्य आप देखिए वो कहते हैं मैं गद्दी का मालिक बनूँगा ये मुझे प्रश्णता नहीं है मुझे प्रश्णता इस बात की है पहले आया हूँ दुनिया छोड़कर पहले चला जाऊंगा क्योंकि मुझे अपने भाई के सब के उपर रोना नहीं पड़ेगा क्योंकि मैं उस इस्तती को मैं देख नहीं सकता किसी का भाई ये तो आप रावड को पूछ लीगे मेगनाद की मृत्तू पर रावड नहीं रोया उतना जितना कि जिस समय कुम्भ करण ने अपना सरी छोड़ा है उस समय रावड की स्तिती क्या थी रावड समलने में नहीं आ रहा था इतना पढ़ा हुआ पंडित भाई तो कोई चीज है तो एक पिता पुजा मैं से उड़ता है तो भगवान को यह प्राट्वा करता है मेरी आयू मेरे बच्चों को लग जा